हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। तो देखिए आज हम क्या करने वाले हैं, तो आज हम लोग Practice Set 6.1 के क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। तो आप लोग को बता देना चाहती हूँ कि इसके पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने बेसिक समझाया था Practice Set 6.1 का। देखो ये हमारा लेक्चर नंबर 2 है। लेक्चर नंबर 1 में मैंने बेसिक बताया था, तो जिन्होंने भी पिछला वीडियो नहीं देखा है आप लोग जा करके देख लेना, ठीक है ना। प्लेलिस्ट में जाकर के देख लेना या फिर लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखो आज हम क्या करने वाले हैं, तो आज हम लोग Practice Set 6.1 के क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। तो कौन-कौन से क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे, तो देखो Practice Set 6.1 में टोटल 6 क्वेश्चंस दिए गए हैं, जिनमें से 3 क्वेश्चंस अभी हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं और बाकी के 3 क्वेश्चन, तो बाकी के 3 क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो चलो देखते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप लोग को बता देना चाहती हूँ, देखिए बच्चों यहाँ पर ये हमारा Sk Class ऐप है जिसे आप लोग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आपको लाइव क्लासेस में मिलती हैं। इसके अलावा टेक्स्ट बुक के पीडीएफ और जो भी हमारे सॉल्यूशंस होते हैं यानी कि जो नोट्स होते हैं वो भी आप लोगों को यहाँ पर मिल जाते हैं, तो इसीलिए आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हो फ्रॉम प्ले स्टोर। इसके अलावा ये हमारी ऑफिशियल इंस्टा आईडी है जिसको आप लोग फॉलो कर सकते हो फॉर रेगुलर अपडेट्स। इसके अलावा Telegram चैनल को भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम शुरू करते हैं Practice Set 6.1 के क्वेश्चंस को। तो ये रहा आपका फर्स्ट क्वेश्चन। इसमें क्या लिखा हुआ है, पहले तो क्वेश्चन पढ़ना है, समझना है, उसके बाद से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो देखो इसमें क्या लिखा है कि distance of chord A B from the centre of a circle is 8 centimetre, length of chord A B is 12 centimetre, find the diameter of a circle. तो देखो सबसे पहले जानते हो क्या करना होगा, यहाँ पर ना हमें सर्कल बना लेना होगा। तो आ जाइए बना लेते हैं। ये लीजिए, ये मैंने यहाँ पे सर्कल बना दिया, ठीक है। अब इसमें कोड भी बनेगा तो कोड भी बना लेते हैं। ये हमारा कोड हो गया, राइट। इधर आ जा तू। और ये हमारा हो गया बच्चों सेंटर। ये कुछ ज़्यादा ही पास में आ गया ना सेंटर, यहाँ पर ये हमारा सेंटर हो गया, ठीक है। तो देखो कोड का नाम क्या लिखा हुआ है ये आप लोग को समझ में आया ना। और मान लीजिए इसका सेंटर क्या है, ओ है। चलो अब हम क्वेश्चन पढ़ते जाएँगे और पढ़ते के साथ ही लिखते जाएँगे। क्या लिखा है सुनिए, distance of a chord A B. देखो कोड का नाम क्या है बच्चों, ए बी, यानी कि ये जो मैंने कोड बनाया है ना इसका मैं नाम लिख देती हूँ ए बी, राइट। तो देखो distance of chord A B from the centre of a circle is 8 centimetre, यानी कि ये सेंटर से लेकर के कोड ए बी तक का डिस्टेंस कितना दिया है, 8 सेंटीमीटर दिया गया है। यानी कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस जो है ना वो है बच्चों 8 सेंटीमीटर, राइट। मान लेते हैं यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कोई एक पॉइंट है पी, ठीक। ये बात समझ में आई। फिर आगे देखो क्या लिखा है कि length of chord A B is 12 centimetre, यानी कि यहाँ पर ये जो कोड दिया गया है ना इसका लेंथ कितना है बच्चों, तो इसका लेंथ है 12 centimetre. Then find the diameter of a circle, यानी कि ये सर्कल में हम लोगों को क्या फाइंड करना है, डायमीटर फाइंड करना है। तो देखो बच्चों डायमीटर क्या होता है, जैसे कि ये मेरा सर्कल है, राइट। तो डायमीटर क्या होगा, तो डायमीटर देखो ये कहाँ से होकर के जाता है, सेंटर से होकर के जाता है। और एक और बात देखो आप लोग को बताती हूँ, जैसे कि मैंने आप लोग को क्या बताया, देखो मैंने अगर आपसे यहाँ से यहाँ तक पूछा तो ये क्या कहलाएगा, रेडियस कहलाएगा। फिर अगर मैंने यहाँ से यहाँ तक पूछा, ये वाली लाइन, बस इसकी मैं बात कर रही हूँ, तो ये भी क्या होगा, रेडियस होगा। रेडियस यही होता है ना कि सेंटर से लेकर के सर्कल तक जो हम लाइन खींचते हैं उसी को रेडियस कहा जाता है, ठीक है। और ये पूरा क्या कहलाएगा बच्चों, डायमीटर कहलाएगा। यानी डायमीटर क्या हो सकता है, तो रेडियस का दोगुना हो सकता है ना। देखो जैसे कि ये आर, ये आर, आर प्लस आर करेंगे तो क्या हो जाएगा बच्चों, टू आर हो जाएगा। यानी हम क्या बोल सकते हैं कि ये जो डायमीटर है ना वो क्या होता है, रेडियस का दो गुना होता है। समझे कैसे? इसके अलावा ये जो रेडियस है ना, रेडियस को हम क्या बोल सकते हैं कि ये डायमीटर का हाफ होता है। यानी कि देखो जैसे ये टू को मैंने इस साइड ले लिया तो टू इधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। कहने का मतलब क्या है, जैसे मान लो कि रेडियस जो है ना वो कितना है, थ्री सेंटीमीटर, तो फिर डायमीटर कितना होगा, तो देखो अगर ये थ्री है तो ये वाला रेडियस भी कितना होगा, थ्री, तो पूरा डायमीटर कितना हो जाएगा, सिक्स सेंटीमीटर। अब ये हमें कैसे मिला, तो देखो सिंपल है, डायमीटर निकालने के लिए हमने क्या किया, रेडियस में ना टू से मल्टीप्लाई कर दिया। तो देखो रेडियस क्या आता है, थ्री, थ्री में टू से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, सिक्स सेंटीमीटर आ जाएगा। यानी पूरा मतलब मैं आप लोग को यहाँ से क्या बताना चाहती हूँ, तो यहाँ पर मैं आप लोग को ये बताना चाहती हूँ कि ये जो डायमीटर है ना ये क्या होता है, रेडियस का दो गुना होता है। जैसे कि अगर रेडियस है टू सेंटीमीटर तो फिर डायमीटर कितना होगा, फोर सेंटीमीटर। अगर रेडियस है सिक्स सेंटीमीटर तो फिर डायमीटर कितना होगा, सिक्स का दो गुना करो, सिक्स में टू से मल्टीप्लाई करो कितना आएगा, तो बारह आ जाएगा। वैसे ही अगर रेडियस मान लीजिए है फोर सेंटीमीटर तो फिर डायमीटर कितना होगा, तो इसमें आप टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कितना आएगा बच्चों, एट सेंटीमीटर आएगा, ठीक है। तो ये वाला रिलेशन आप लोग को याद रखना है, ओके। चलो जी अब हम अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। तो देखो इसमें क्या बोला गया था, हमें यहाँ पर क्या फाइंड करना है, डायमीटर फाइंड करना है, ठीक है। तो अभी डायरेक्टली हम लोग डायमीटर नहीं निकाल सकते, क्या करेंगे, पहले तो हम रेडियस निकालेंगे और फिर उसकी मदद से हम डायमीटर फाइंड कर पाएंगे। तो आ जाइए पहले मैं आपको ये फिगर में एक्सप्लेन करती हूँ कि इसमें है क्या। सुनो, जैसे मेरे पास एक सर्कल है, राइट, सर्कल से मैंने क्या किया है, सर्कल का जो सेंटर है यहाँ से लेकर के ये लाइन खींची, तो ये क्या होगा, ये इसके ऊपर परपेंडिकुलर होगा, हम सभी जानते हैं, क्योंकि देखो मैंने आपको बताया था कि जो डिस्टेंस है ना, डिस्टेंस किसको कहा जाता है, तो जो परपेंडिकुलर लाइन है उसी को हम डिस्टेंस बोलते हैं। मैंने आपको पिछले वाले वीडियो में बताया था। देखो आ, मतलब छोटे छोटे चीज़ें जो मैं आपको बताती हूँ ना उसे आप नोट डाउन करके रख लिया करो, क्योंकि वो कहीं ना कहीं क्वेश्चंस के अंदर यूज़ होती ही है। तो यहाँ पर यूज़ हुआ ना, तो ये क्या है, ये जो ओपी है ना बच्चों, ओपी क्या है, परपेंडिकुलर है किसके ऊपर, ए बी के ऊपर, राइट। अब देखो मैंने आपको थियरम में बताया था, प्रॉपर्टी बताई थी ना, क्या बोला था कि अगर हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं किसके ऊपर, कोड के ऊपर, तो वो क्या करता है, कोड को बाइसेक्ट करता है। यानी कि यहाँ पर मैंने ये जो परपेंडिकुलर लाइन खींची है ना बच्चों, ये क्या करेगा, इस कोड को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देगा। यानी कि एपी जितना होगा उतना ही पीबी होगा, ठीक है। तो आप देखो ए बी कितना है, ए बी है ट्वेल्व, तो बताइए एपी और पीबी दोनों क्या हो जाएंगे, ट्वेल्व का आधा, किसका आधा भाई, ट्वेल्व का आधा, मतलब सिक्स सेंटीमीटर। यानी कि ये जो एपी है ना बच्चों, ये हो जाएगा सिक्स सेंटीमीटर और पीबी भी कितना हो जाएगा, सिक्स सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। अब उसके बाद हम क्या करेंगे ना, इन दोनों को ज्वाइंट कर देंगे। तो ये क्या है, ये हमारा रेडियस है, राइट। और देखिएगा यहाँ पर कौन से टाइप का ट्रायंगल बना हुआ है, राइट एंगल ट्रायंगल बना हुआ है। तो इस ट्रायंगल में हम लोग पाइथागोरस थ्योरम लगा करके ये जो ए ओ दिखाई दे रहा है ना, इसका लेंथ हम फाइंड कर सकते हैं। ओके, और अगर हमने ये क्या है, ये एक्चुअली में है क्या, तो ये है हमारा रेडियस। तो अगर हमें रेडियस मिला फिर उसके बाद डायमीटर निकालना आसान हो जाएगा, क्योंकि अभी अभी मैंने आपको बताया कि डायमीटर क्या होता है, तो रेडियस का दो गुना होता है, राइट। तो चलो जी, अब इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। कैसे लिखना है आपको सारी चीज़ें बताई जाएंगी, चिंता मत करना, एकदम ईजी है। यहाँ पर हम लिख देते हैं बच्चों सॉल्यूशन, ठीक है। फिर यहाँ पे हम लिखते हैं कि let point O be the point O be the centre of the circle, centre of the circle, यानी कि सर्कल में पॉइंट ओ क्या है, सेंटर है, centre of the circle, right. और क्या क्या इंफॉर्मेशन दी गई है उसे हम लिख लेते हैं। तो देखो यहाँ पर ओपी दिया गया है, ओपी का लेंथ कितना है, 8 सेंटीमीटर है, राइट। इसके अलावा और इसमें क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में, देखो इधर मत देखो क्योंकि इधर तो मैंने और भी चीज़ें लिख दी है। इसमें देखिए ए बी दिया गया था, ए बी का लेंथ कितना दिया है, ए बी क्या है बच्चों, कोड है, याद रखना, ठीक है। तो ए बी का लेंथ कितना दिया है ये देख लीजिए यहाँ पर 12 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया बच्चों, 12 सेंटीमीटर लिख दिया, ठीक है। अब उसके बाद आगे का देखिएगा, ये जो ओपी है ना, ओपी क्या है, परपेंडिकुलर है किसके ऊपर, ए बी के ऊपर। तो यहाँ पर हम लिखते हैं कि OP is perpendicular on chord A B, right. तो ये क्या है, ये इसके ऊपर परपेंडिकुलर है, यानी ये क्या करेगा, इस कोड को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देगा। यानी कहने का मतलब क्या है कि देखो जैसे अगर ए बी है 12 सेंटीमीटर तो ए पी और पी बी कितने सेंटीमीटर के हो जाएंगे, तो 6 सेंटीमीटर के हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमें लिखना पड़ेगा, क्या लिखना पड़ेगा, A P which is equal to क्या होगा बच्चों, पी बी, और ये दोनों किसके इक्वल हो जाएंगे, तो हाफ ऑफ ए बी। ये हमने कैसे लिख दिया, तो अरे हमने वो जो प्रॉपर्टी सीखी थी ना उससे हमने लिखा है ये। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसका कारण भी लिखेंगे। अब इसमें क्या करना है, तो वो वाला जो स्टेटमेंट मैंने आप लोग को बताया था उसे आप लोग लिख दीजिएगा। देखो मैंने आपको स्टेटमेंट क्या बताया था, एक बार जरा आप इधर नजर घुमा लो। ये देखो मैंने बताया था ना कि a perpendicular drawn from the centre of a circle, circle on its chord bisect the chord, ठीक है, याद रखना इसको और इसे ही आप लोगों को लिखना है। तो आ जाइए इधर मैं लिख देती हूँ, अ परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर, पूरा स्टेटमेंट आप लोगों को लिखना है। A perpendicular drawn from the, from the center of the circle, center of the circle, circle on its chord bisects the chord, ठीक है, bisects the chord। ये आप लोगों को यहाँ पर लिखना है ये पूरा स्टेटमेंट, ठीक है।
और इसको एक ब्रैकेट में करके लिख देना। तो चलो अब यहाँ पर आप लोग आ जाइए। ए बी का लेंथ कितना दिया था, तो 12 सेंटीमीटर दिया गया था, तो यहाँ पर मैंने वन बाई टू इंटू बारह लिख दिया। अब इसको कैंसिल करेंगे तो टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, यानी कि ए पी जो है ना, A P which is equal to क्या लिखा था हम लोगों ने, यहाँ पर मैंने इसको कैंसिल किया था, इधर सिक्स आया था, ठीक है। अब देखो ध्यान से, यहाँ पर क्या हो जाएगा, A P which is equal to P B, और ये दोनों किसके इक्वल हो जाएंगे, तो सिक्स सेंटीमीटर के इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास आ चुका है, यानी ए पी क्या है बच्चों, ए पी है सिक्स सेंटीमीटर का, राइट। ये बात समझ में आई। उसके बाद हमने इन दोनों को ज्वाइन कर दिया, ठीक है। तो हमें एक क्या मिलेगा, राइट एंगल ट्राइंगल मिलेगा। तो अभी हम क्या करेंगे, इस राइट एंगल ट्राइंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, ओके। और देखो ओपी तो हमारे पास है ही, राइट, और हमारे पास अब ये भी आ चुका है, यानी हम पाइथागोरस थ्योरम लगा करके एओ का लेंथ फाइंड कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर मैं क्या लिखूंगी, in right angle triangle, right angle, याद रखना जो पाइथागोरस थ्योरम है ना स्टूडेंट्स, वो राइट एंगल ट्राइंगल में ही यूज किया जाता है, okay. In right angle triangle, और राइट एंगल ट्राइंगल हम किसको बोलते हैं, तो वो ट्राइंगल जिसमें एक एंगल का मेजरमेंट कितना हो, 90 डिग्री हो, ठीक है। In right angle triangle, triangle का नाम क्या लिखेंगे हम, तो A P O. In right angle triangle A P O, इसमें हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, राइट। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है कि हाइपोटेनस का स्क्वायर, हाइपोटेनस यहाँ पर क्या होगा, 90 डिग्री के सामने, यानी कि ए ओ, यहाँ पर आएगा बच्चों ए ओ का square which is equal to, ये किसके इक्वल होगा, तो A P square plus P O square. तो यहाँ पर मैंने लिख दिया बच्चों A P square plus P O square, ठीक है। क्या लिखेंगे हम लोग, पी ओ का स्क्वायर। कौन सा हमने यहाँ पे थ्योरम लगाया, तो पाइथागोरस, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बाय पाइथागोरस थ्योरम, ये भी तो आप लोगों को लिखना पड़ेगा ना, बाय पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है जी। चलिए अब यहाँ पे हम लोग वैल्यूज रखना शुरू करते हैं। तो ए ओ हमें नहीं पता, राइट। ए पी कितना है, ए पी अभी अभी निकाला ना सिक्स सेंटीमीटर, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया सिक्स का स्क्वायर। पी ओ कितना है, पी ओ यानी क्या, ओ पी, देखो ओ पी बोलो या फिर पी ओ बोलो, बोथ are same. तो पी ओ कितना है भाई, एट सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हमने लिख दिया एट का स्क्वायर, राइट। अब सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, थर्टी सिक्स आएगा। एट का स्क्वायर करोगे तो भाई कितना आएगा, सिक्सटी फोर आएगा। अब इन दोनों को जोड़ो तो छः चार दस, फिर एक आया छः तीन नौ एक दस, यानी कि इधर आ गया सौ। और यहाँ पर क्या है, ए ओ का स्क्वायर। अब मुझे किसका वैल्यू चाहिए था, ओनली ए ओ का चाहिए था। क्या मिला मुझे, तो ए ओ स्क्वायर मिला। अब ये स्क्वायर हटाने के लिए हम क्या करेंगे, तो स्क्वायर रूट ले लेंगे। तो ये क्या होगा, ये रूट के अंदर आ जाएगा और ये भी आ जाएगा बच्चे लोग रूट के अंदर। अभी क्या किया जाए, अरे कुछ ज़्यादा कुछ मत करो, यहाँ से ये कैंसिल हो गया, यानी कि जो ए ओ है ना ये किसके इक्वल आएगा, देखो स्क्वायर रूट ऑफ हंड्रेड क्या होता है बच्चों, टेन होता है, यानी कि ए ओ हमें मिला टेन सेंटीमीटर। ओके, अब यहाँ पर ज़रा आप लोग फिगर में देख लीजिएगा, ये जो ए ओ है ना ये हमें कितना मिला बच्चों, टेन सेंटीमीटर। हमें क्या बताना था, हमें यहाँ पर डायमीटर बताना था, और ये जो ए ओ है ये क्या है, इस ट्रायंगल का रेडियस है। अब हम एक बात जानते हैं कि जो डायमीटर है ना वो रेडियस का क्या होता है, दोगुना होता है। तो हम क्या करेंगे, ए ओ का अगर हम दोगुना कर देंगे तो फिर हमें डायमीटर भी मिल जाएगा। तो आ जाइए अब इसके आगे का मैं आप लोगों को बता देती हूँ। आगे का सिंपल है, यहाँ पे हम लिख देते हैं कि देयरफॉर डायमीटर, देयरफॉर डायामीटर ये क्या होगा, टू ऑफ ए ओ, मतलब दो गुना ए ओ का। चलो ए ओ का लेंथ बताओ कितना आया है बच्चों, टेन आया, मल्टीप्लाई कर देंगे, टू टेन का क्या होता है ट्वेंटी, यानी कि डायमीटर हमें कितना मिला तो ट्वेंटी सेंटीमीटर मिला। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख देंगे कि diameter of a circle is, diameter of a circle is twenty centimetre. बस यही है आप लोगों का फाइनल आंसर। बस ऐसे ही करना था। देखो कितना आसान था ना, बताओ। ऐसा तो मैंने अभी basic concept वाले वीडियो में भी सॉल्व करवाया था इसी टाइप का क्वेश्चन, और I think मैंने सेम ही वैल्यूज़ लिए थे क्योंकि ये पाइथागोरस ट्रिपलेट होते हैं ना, तो ये लेना एक्चुअली में आसान होता है, हम लोग आसानी से उसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो एक बार देख लो आप लोग, वैसे तो मैं पीडीएफ अवेलेबल करवा दूंगी हमारे ऐप में, लेकिन फिर भी आप देख लीजिए। ठीक है जी, तो ये है आप लोगों का आंसर। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर होता है कंप्लीट। ठीक, अब हम बात करेंगे सेकंड क्वेश्चन की। चलिए सेकंड क्वेश्चन पे चला जाए, आ जाइए। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर टू। इसमें भी हमें पहले तो सर्कल बना लेना चाहिए एक। आ जाइए, मैं सर्कल बना लेती हूँ और कोड भी बना लेती हूँ, क्योंकि सर्कल और कोड सब में रहेगा यहाँ पर। तो मैंने ये सर्कल बना लिया, इसके अलावा हम यहाँ पे कोड भी बना लेते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा कोड हो गया। ठीक है, और सेंटर क्या होगा, तो सेंटर आ जाएगा यहाँ पर कहीं पर बीच में एकदम। ठीक है, चलो अब हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं। देखो इसमें क्या लिखा हुआ है कि diameter of a circle is 26 centimetre, यानी कि जो हमारे पास सर्कल है ना उसका डायमीटर कितना दिया है, 26 सेंटीमीटर दिया गया है। डायमीटर क्या होता है, जैसे कि ये सर्कल है राइट, और यहाँ पर इसका सेंटर है। तो जब मैं यहाँ से लेकर के यहाँ तक लाइन खींचती हूँ, जो सेंटर से होकर के जाती है उसको हम लोग क्या बोलेंगे, डायमीटर बोलेंगे सर्कल का, राइट। और मैंने आप लोग को एक और बात बताई थी कि जो डायमीटर है ना वो क्या होता है बच्चों, वो रेडियस का दो गुना होता है। यानी कहने का मतलब क्या है कि जो रेडियस है ना वो क्या हो जाएगा, वो डायमीटर का हाफ हो जाएगा। देखो मैंने क्या किया, ये जो टू है ना, टू को इस साइड बुला लिया तो क्या हो गया, डी अपॉन टू हो गया। ठीक है, मतलब डायमीटर का आधा। तो देखो अगर डायमीटर है 26 सेंटीमीटर तो फिर रेडियस कितना होगा, तो रेडियस डायमीटर का आधा हो जाएगा। मतलब रेडियस निकालने के लिए मैं क्या करूंगी, 26 को ना 2 से डिवाइड कर दूंगी, तो फिर कितना आएगा बच्चों, 13 सेंटीमीटर। यानी कि रेडियस क्या आ जाएगा इस सर्कल में, तो 13 सेंटीमीटर आ जाएगा। ठीक है, ये बात आप लोग को समझ में आ गई कि इसका डायमीटर कितना दिया है, तो 26 सेंटीमीटर दिया गया है। फिर उसके बाद देखो आगे क्या लिखा है कि length of chord of the circle is 24 centimetre, यानी कि इस सर्कल में जो कोड है ना वो कितना है, वो है 24 सेंटीमीटर का। तो मान लीजिए ये हमारा कोड है पी क्यू, इसका नाम मैंने पी क्यू रख दिया, ये हो गया पॉइंट ओ, और यहाँ पर यहाँ से लेकर के यहाँ तक ज्वाइन करने वाली जो लाइन है इसको मैंने मान लिया यहाँ पर क्या है ए। ठीक है, तो देखो यहाँ से यहाँ तक का लेंथ कितना दिया है बच्चों, ये दिया गया है 24 सेंटीमीटर। तो फिर हमें यहाँ पे फाइंड करना है, find the distance of the chord from the centre, यानी कि कोड से लेकर के, देखो ये कोड से लेकर के सेंटर तक का डिस्टेंस हम लोगों को बताना है। मतलब ये जो आपको लाइन दिखाई दे रही है ना, ये वाली लाइन, ठीक है, इसका लेंथ हम लोगों को फाइंड करना है। ओके, अब ये हम कैसे फाइंड करेंगे, तो आ जाइए पहले मैं आपको ओरली समझा देती हूँ। देखो स्टूडेंट, यहाँ पर सर्कल में डायमीटर कितना है, 26 सेंटीमीटर। तो अगर डायमीटर इतना है तो फिर रेडियस कितना होगा, रेडियस हो जाएगा 13 सेंटीमीटर। जैसे देखो यहाँ पर ना मैं पहले एक डायमीटर बनाती हूँ। देखो यहाँ से मैंने डायमीटर खींचना चालू किया, राइट, ये हो गया हमारा डायमीटर, राइट, जिसका लेंथ कितना दिया है, तो ये है, ये यहाँ पर ये चिपका हुआ है, देख लेना, ये है पूरा 26 सेंटीमीटर का, बराबर। तो देखो रेडियस क्या होता है, डायमीटर का आधा होता है, तो अगर ये 26 है तो फिर यहाँ से लेकर के यहाँ तक, यानी कि जो पी ओ है ना, ये क्या हो जाएगा बच्चों, 13 सेंटीमीटर हो जाएगा। मतलब रेडियस हमें मिल चुका है, यहाँ से यहाँ तक का लेंथ मिल चुका है। इसके अलावा देखो हमने एक और प्रॉपर्टी सीखी थी कि अगर हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं कोड के ऊपर तो वो उस कोड को बाइसेक्ट करता है। तो देखिएगा ये जो ओ ए है ना बच्चों, ये क्या होगा, ये परपेंडिकुलर होगा, किसके ऊपर, पी क्यू के ऊपर। अभी आप सभी लोगों के मन में एक सवाल आ रहा होगा कि हमने ओ ए को डायरेक्टली परपेंडिकुलर कैसे बोल दिया। तो देखो मैंने आप लोग को, अ, क्या बात बताई थी basic concept के वीडियो में, ये बताया था कि जो डिस्टेंस है ना, डिस्टेंस हमेशा क्या होता है, वो एकदम सीधा होता है, यानी कि परपेंडिकुलर ही होता है। जैसे यहाँ पर एक पॉइंट है और इधर, मतलब इधर मैंने एक लाइन खींची, ठीक है, तो मैंने क्या किया, अ, मुझे इसका डिस्टेंस फाइंड करना है, तो इसका डिस्टेंस क्या होगा, तो देखो मैंने एक लाइन ऐसे खींच दी, एक लाइन ऐसे खींचा, एक लाइन ऐसे खींचा, तो बताइए इसमें डिस्टेंस कौन सा कहलाएगा। तो सबसे सीधी लाइन कौन सी है, यानी कि सबसे छोटी वाली लाइन कौन सी है इन दोनों के बीच की, तो ये वाली लाइन है ना, तो इसी को हम लोग क्या बोलेंगे बच्चों, डिस्टेंस बोलेंगे, ठीक है। तो याद रखना जो डिस्टेंस है ना वो हमेशा क्या होता है, सीधा यानी कि परपेंडिकुलर ही होता है। तो ये जो है ना लाइन किसके ऊपर परपेंडिकुलर हो जाएगा, पी क्यू के ऊपर परपेंडिकुलर हो जाएगा। और अगर ये परपेंडिकुलर है तो फिर यहाँ पर पी ए और ए क्यू ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, ठीक है, समझ में आ रहा है ना, क्योंकि ये जो है ये क्या करता है, परपेंडिकुलर क्या करेगा, इसको टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देगा। तो देखो पूरा पी क्यू कितना है, 24 सेंटीमीटर है, तो पी ए कितना हो जाएगा, इसका आधा, तो 24 का आधा करेंगे तो 12 ये हो जाएगा, और ये भी कितना हो जाएगा बच्चों, 12 हो जाएगा, ठीक है। हमें क्या बताना था, हमें ओ ए बताना था ना, तो बता सकते। देखो हमारे पास ये है और ये है, अब इसमें हम लोग पाइथागोरस थ्योरम लगा करके इसका भी लेंथ बता सकते हैं, है कि नहीं, ऐसा कर सकते हैं ना। तो बस ऐसे ही सॉल्व करना है इसको। आ जाइए अभी आप लोगों को लिखने का तरीका बताती हूँ। मैंने आपको ओरली तो एक्सप्लेन कर दिया है, पर एक्चुअली लिखना कैसे है वो हम इधर समझ लेते हैं। आ जाइए यहाँ पर हम लिखेंगे सॉल्यूशन, ठीक है। तो पहले हमने जो भी कंसिडर किया उसे हम लिखते हैं। देखो इसको हमने सेंटर माना है, तो हम इधर लिखेंगे कि let point O be the be the centre of the circle, centre of the right, and PQ be the chord, और PQ को हमने कोड मान लिया है, राइट। अब देखो क्या क्या इन्फॉर्मेशन हमारे पास है। तो हमारे पास ये इन्फॉर्मेशन दी गई है, मतलब डायमीटर लिखा हुआ है। डायमीटर कितना दिया है भाई, 26 सेंटीमीटर दिया है। Diameter of the circle 26 centimetre, it is given in the question, right. इसके अलावा जो PQ है, PQ मतलब कोड ऑफ द सर्कल, वो कितना दिया है बच्चों, वो दिया है 24 सेंटीमीटर। अब देखिएगा इन दोनों की मदद से हम लोग क्या-क्या निकालेंगे। पहले हम डायमीटर की मदद से रेडियस निकाल लेते हैं, यानी कि PO निकाल लेते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हम लिखते हैं बच्चों रेडियस, रेडियस मतलब क्या, PO है ना, PO तो होगा रेडियस, तो यहाँ पर मैंने ब्रैकेट के अंदर PO लिख दिया। ये क्या होगा, तो ये डायमीटर का आधा होगा, यानी कि D अपॉन टू करके हम लिख सकते हैं। डायमीटर कितना दिया है 26, तो यहाँ पर अपॉन में 2, राइट। अब इसको कैंसिल करोगे तो कितना आएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा 2 से इसको कैंसिल करो, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा बच्चों 13 सेंटीमीटर। मतलब जो रेडियस है ना वो हमें मिल चुका है 13 सेंटीमीटर। इसके अलावा देखो ये जो ओ ए है, ओ ए ये परपेंडिकुलर है, किसके ऊपर परपेंडिकुलर है, पी क्यू के ऊपर परपेंडिकुलर है। और अगर ऐसा है तो फिर पी ए और ए क्यू दोनों आपस में इक्वल हो जाएँगे, मतलब पी ए कितना होगा, पी ए इसका हाफ होगा, ये पी क्यू का हाफ होगा, यानी कि ट्वेंटी, अ, ट्वेल्व सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये हम कैसे लिखेंगे, देखो पहले हम वो स्टेटमेंट लिख देते हैं। क्या स्टेटमेंट हमने देखा था, we know that, यहाँ पे आप लिखिएगा we know that, हमें पता है, क्या पता है जी, हमें ये पता है कि a perpendicular, perpendicular drawn from the center of the circle of the circle to its chord bisects the chord. क्या करता है, कोड को बाइसेक्ट करता है, बाइसेक्ट्स द कोड, राइट। ये बात समझ में आ गई। तो देखिएगा यहाँ पर होगा क्या, पी ए और ए क्यू दोनों आपस में इक्वल हो जाएँगे। तो यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया बच्चों, P A which is equal to A Q, और ये क्या होंगे, हाफ ऑफ पी क्यू, यानी कि पी क्यू के हाफ हो जाएँगे दोनों। अब देखो पी क्यू कितना दिया गया था, आ जाइए ऊपर देख लेते हैं, one by two into P Q. तो पी क्यू था हमारा 24 सेंटीमीटर। तो देखिएगा इधर मैंने क्या लिखा, इधर मैंने लिखा वन बाई टू और पी क्यू है 24, कैंसिलेशन करेंगे टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, यानी कि 12 सेंटीमीटर। मतलब जो पी ए है ना, P A which is equal to A Q, ये दोनों कितने सेंटीमीटर के हो जाएंगे भाई, 12 सेंटीमीटर के हो जाएंगे। ठीक है, ये बात आप लोग को समझ में आ गई। तो देखिएगा हमने सब कुछ निकाल लिया है जो भी हमें चाहिए था। अब हम इजीली इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगा करके ओ ए का जो डिस्टेंस है वो हम फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पर आप लोगों को एक और डाउट क्लियर कर देना चाहती हूँ। जैसे कि पिछले वाले क्वेश्चन में आप सोचेंगे कि ये इसका रीज़न ब्रैकेट में लिखा था और यहाँ पर ये ऐसे क्यों लिखा, तो देखो बच्चों आप ना ब्रैकेट में लिखोगे तो भी चलेगा, ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हो। इसके अलावा अगर आप चाहो तो ये स्टेटमेंट पहले लिखो और फिर उसके बाद से उसके आगे का लिखो, ठीक है, तो आपकी मर्जी। अगर हम चाहते हैं तो ये जो पूरा स्टेटमेंट है ना वो यहाँ पे ब्रैकेट में भी लिख सकते थे, तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, क्लियर हो गया। चलो अब उसके बाद हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पर ना ये वाला राइट एंगल ट्रायंगल ले लेंगे पी ए ओ। ओके, चलो यहाँ पे नीचे आ जाओ, मैं लिखती हूँ। यहाँ पे लिखेंगे कि in right angle triangle P A O, इसमें हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। तो बताइए क्या होगा, एक बार आप देखो तब आपको समझ आएगा। अब देखते रहो। सबसे पहले क्या आता है, हाइपोटेनियस। तो देखो यहाँ पे ये 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो इसके सामने क्या है, पी ओ। तो सबसे पहले क्या आएगा बच्चों, पी ओ का square which is equal to, फिर ये जो रिमेनिंग टू साइड्स है इनके स्क्वायर का सम हो जाएगा। तो दूसरा वाला साइड क्या है, ऊपर देखते रहिएगा, पी ए इसका स्क्वायर हो जाएगा। इसके अलावा ये अगला वाला साइड है यानी कि ए ओ, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया बच्चों ए ओ का स्क्वायर। ठीक है, चलो अब यहाँ पे हम सारे वैल्यूज को रखेंगे। तो पी ओ हमें पता है ना, पी ओ कितना था स्टूडेंट, देखो यहाँ पर पी ओ मतलब क्या, रेडियस ऑफ द सर्कल, तो कितना है 13 सेंटीमीटर है, आप लोग देख सकते हो, है कि नहीं। तो इसीलिए इसके प्लेस पर हम क्या लिख देंगे बच्चों, इसके प्लेस में हम लिख देंगे 13 सेंटीमीटर। और पी ए, पी ए हमको पता था क्या, जी बिल्कुल, ये देखो यहाँ पर 12 सेंटीमीटर हमने फाइंड किया है, तो इधर मैंने 12 सेंटीमीटर लिख दिया। फिर उसके बाद ए ओ का स्क्वायर। और एक और बात, यहाँ पे आपने कौन सी प्रॉपर्टी लगाई, तो यहाँ पे बता दीजिएगा बाय पाइथागोरस थ्योरम, हमने यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम का यूज किया, ठीक है ना, पाइथागोरस थ्योरम। चलो अब इधर देख लो, 13 का स्क्वायर करोगे तो 169 होता है और 12 का स्क्वायर करोगे तो 144 होता है। उसके बाद से क्या आ जाएगा, ए ओ का स्क्वायर। फिर हम क्या करेंगे, 144 को इस साइड बुलाएंगे, तो जब ये इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, और यहाँ पर ए ओ का स्क्वायर, फिर माइनस करके देखो कितना आता है, तो 9 में से 4 गया तो 9 में से 4 गया तो 5 आ जाएगा, सही है ना, 9 में से 4 गया 5, 6 में से 4 गया तो 1, ये 1 आएगा, एक मिनट रुको, हम्म, 6 में से 4 गया तो 2 आएगा, वही तो मैं सोचूं 1 कैसे, यहाँ पे 2 और 1 में से 1 गया तो 0, और इधर क्या है ए ओ का स्क्वायर। अभी हमें ये स्क्वायर को हटाना पड़ेगा, स्क्वायर हटाने के लिए स्क्वायर रूट ले लेंगे, तो रूट के अंदर इधर आ जाएगा 25, यहाँ पे रूट के अंदर क्या आएगा बच्चों, ए ओ का स्क्वायर। अभी क्या है, स्क्वायर से रूट कैंसिल, और स्क्वायर रूट ऑफ 25 क्या होता है, 5 होता है, है ना। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, therefore A O which is equal to which is equal to 5 centimetre. यानी कि जो ए ओ है ना वो हमें कितना मिला, तो 5 सेंटीमीटर मिला है। अब यहाँ पर आ जाओ, ए ओ, ए ओ यानी क्या, ये वाला लेंथ, ये कितना है 5 सेंटीमीटर, ठीक है। हमें यही तो फाइंड करना था। क्वेश्चन में क्या बोला गया था कि find the distance of the chord from the centre, यानी कि इस कोड का हमें डिस्टेंस बताना है सेंटर से लेकर के। देखो सेंटर से कोड तक का डिस्टेंस ये था ओ ए, जिसका लेंथ हमने निकाल लिया है, कितना है 5 सेंटीमीटर। तो लास्ट में आप आंसर कैसे लिखोगे, ऐसे लिखिएगा कि the distance of the chord from the centre is 5 centimetre. आ जाइए यहाँ पर हम लिख देते हैं, therefore the distance of the chord from the center is 5 centimeter. Okay, तो ये है आपका फाइनल आंसर। आप देख सकते हो यहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर 2 भी कंप्लीट कर लिया है। देख लो इसको, मैं आपको एक एक करके दिखा देती हूँ, मतलब ऐसे करके नीचे नीचे। वैसे इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, मैंने बताया है कहाँ पर मिलेगा, ठीक है, देख लो। सेकंड क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 3 की। तो ये रहा आपका थर्ड क्वेश्चन। अब इसमें क्या लिखा हुआ है कि radius of a circle is 34 centimetre and the distance of the chord from the centre is 30 centimetre, find the length of the chord. ये भी एकदम सिंपल है, आ जाओ पहले हम ना सर्कल बना लेते हैं। यहाँ पर आ जाइए, सर्कल बना लेते हैं इधर, ये लीजिए सर्कल बन गया। हम्म, थोड़ा इसको नीचे लेने दो, ऊपर तक चला जाता है फिर दिखाई नहीं देता। अब हम यहाँ पे ये बना लेते हैं कोड इसका, ठीक है भाई, ये है इसका कोड, ठीक है ना, कोड लग रहा है, हम्म, कोड तो लगेगा ही, ये तो टेढ़ा हो गया, रुको एक मिनट, हाँ अब ठीक है, ये कोड है और ये इसका सेंटर है, ठीक, बीच वाला पॉइंट। देखो इसमें क्या लिखा हुआ है कि radius of a circle is 34 centimetre, यानी कि जो सर्कल में रेडियस है ना, रेडियस वो कितना है बच्चों, वो है 34 सेंटीमीटर का, and the distance of the chord from the centre is 30 centimetre, यानी कि ये जो डिस्टेंस है ना कोड, कोड से लेकर के सेंटर तक का जो डिस्टेंस है वो कितना है 30 सेंटीमीटर। आ जाइए मैं आप लोग को बना करके बताती हूँ। देखो ये क्या हो जाएगा, ये डिस्टेंस हो जाएगा, तो ये कितना है, ये है 30 सेंटीमीटर, और जो रेडियस है ना, रेडियस कहाँ पर बनेगा, तो यहाँ पर बनेगा। आप सोचेंगे इधर क्यों नहीं बनाया, अरे उधर भी बना सकते हो, लो इस बार हम इधर बना लेते हैं, ये हमारा रेडियस हो जाएगा। रेडियस कितना है 34। तो फिर हमें यहाँ पे फाइंड करना है, क्या फाइंड करना है, find the length of the chord, यानी कि ये जो कोड है ना बच्चों, इसका लेंथ हम लोगों को बताना है। अरे ये तो सिंपल है, क्या करेंगे हम, देखो इस वाले ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगाएँगे, राइट। तो हमारे पास ये है और ये है, अब इन दोनों की मदद से हम लोग इसका लेंथ निकाल सकते हैं, है ना।
और एक बार हमें ये मिल गया तो पूरा भी मिल जाएगा, क्योंकि देखो समझो ये आया है थ्री सेंटीमीटर, ठीक है, तो ये भी कितना होगा थ्री, और तीन तीन मिला करके छः, यानी पूरा कोड का लेंथ कितना हो जाएगा तो छः सेंटीमीटर हो जाएगा, है ना। क्योंकि देखो ये क्या है, परपेंडिकुलर है, मतलब यहाँ पे नाइन्टी डिग्री का एंगल बन रहा है, और हम एक बात जानते हैं कि perpendicular drawn from the from the centre of the circle to its chord bisects the chord. वो क्या करता है, कोड को बाइसेक्ट करता है, यानी कि ये जितना होगा उतना ये भी होगा। तो अगर ये है चार तो ये भी होगा चार, अगर ये है पाँच तो ये भी होगा पाँच, यानी कि दोनों को मिला करके कितना हो जाएगा तो दस हो जाएगा। अगर ये पाँच है ये भी पाँच, तो दोनों को मिला करके दस हो जाएगा, समझे कि नहीं। यानी हमें क्या करना होगा, मेनली हमें इसका लेंथ निकालना होगा, ठीक है। चलो अब इसकी नेमिंग कर देते हैं। यहाँ पे कुछ नाम वगैरह नहीं दिया ना, तो अपने मन से नाम यहाँ पे कंसिडर कर लेने का। तो आ जाइए नाम लिखते हैं। ये है हमारा सेंटर ओ, और इसका नाम क्या लिखना है, एक्स वाई लिख देते हैं, एक्स वाई, और इसको हम मान लेते हैं बच्चों जेड, ठीक है जी। आ जाइए अब यहाँ पर इसका सॉल्यूशन लिखने जा रहे हैं, देखते जाओ ध्यान से, एकदम आसान है क्वेश्चन। यहाँ पे हम लिखेंगे सॉल्यूशन, पहले जो जो कंसिडर किया उसको लिख दो। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि let point O be the centre of the circle, point O be the centre of the circle and X Y be the chord. X Y को हमने क्या मान लिया है, कोड मान लिया है। X Y be the chord of the circle, ठीक है जी। अब क्या क्या इंफॉर्मेशन दी गई है उसे हम लिख लेते हैं। तो यहाँ पे रेडियस दिया है, रेडियस यानी कि ओ वाई दिया गया है। ओ वाई का लेंथ कितना है, थर्टी फोर सेंटीमीटर, एंड और यहाँ पर क्या दिया है तो ओ जेड दिया है, distance, distance of the chord from the centre is thirty centimetre, right. यानी कि ओ जेड यहाँ पर दिया गया है, कितना दिया है तो थर्टी सेंटीमीटर दिया है। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ बच्चों थर्टी सेंटीमीटर, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब इन दोनों की मदद से हम लोग क्या करेंगे, ये निकाल लेंगे। तो आ जाइए, पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ क्या बताऊंगी। यहाँ पर एक बात हम जानते हैं कि ये जो ओ जेड है ना, ये क्या है, ये परपेंडिकुलर है। किसके ऊपर परपेंडिकुलर है, एक्स वाई के ऊपर परपेंडिकुलर है, ठीक है ना। एक्स वाई के ऊपर क्या है बच्चों, परपेंडिकुलर है, राइट। यानी कहने का मतलब क्या है कि ये जितना होगा उतना ही ये भी होगा। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कि, अ, पहले हम ये लिखते हैं कि we know that, हम लोगों को पता है, वो पूरा स्टेटमेंट लिखिएगा। We know that perpendicular drawn from the centre of the circle to its chord, perpendicular पूरा मैं लिख रही हूँ, perpendicular drawn from the centre of the circle to its chord bisects the chord.
Bisects the chord, right. यानी कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर एक्स जेड और जेड वाई दोनों आपस में क्या हो जाएंगे बच्चों, इक्वल हो जाएंगे, है ना। तो यहाँ पे हम ये भी लिख देते हैं कि X Z which is equal to क्या हो जाएगा, जेड वाई हो जाएगा, और ये दोनों किसके इक्वल होंगे, तो हाफ ऑफ किसका हाफ, तो एक्स वाई का हाफ, ठीक। अब इसको लिख देना बच्चों इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब उसके बाद हम ये ट्रायंगल कंसिडर करेंगे, तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि in right angle triangle, right angle triangle O Z Y ले लेते हैं हम लोग, ओ जेड वाई, ठीक है। इसमें हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, पहले हाइपोटेनस का स्क्वायर आता है, तो हाइपोटेनस क्या होगा, ओ वाई। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे स्टूडेंट, यहाँ पर लिखेंगे ओ वाई का स्क्वायर, ये किसके इक्वल होगा, तो ओ जेड का स्क्वायर प्लस जेड वाई का स्क्वायर, जेड वाई का स्क्वायर। कौन सा थ्योरम लगाया, यहाँ पे लिख करके बता देना इसका reason, by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem. अब यहाँ पे सारे वैल्यूज को रखेंगे तो ओ वाई हमारे पास है ना, देखो कितना है, थर्टी फोर सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे स्टूडेंट, थर्टी फोर का स्क्वायर। इसके अलावा ओ जेड हमारे पास है क्या, जी बिल्कुल है, कितना है, थर्टी सेंटीमीटर। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है thirty centimetre plus Z Y हमारे पास नहीं है, तो नहीं है तो जाने दो, इसको आप ऐसे ही रहने दो। फिर आगे क्या होगा, आ जाइए समझ लेते हैं। तो देखो हम एक काम करते हैं, ये जो थर्टी फोर का स्क्वायर है ना, इसको ऐसे ही रहने दो, ऐसे लिखो इधर थर्टी फोर का स्क्वायर, ये जो थर्टी है इसको इस साइड ले लो, तो जब ये इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, यानी यहाँ पर क्या हो जाएगा थर्टी का square which is equal to Z Y का स्क्वायर। अब देखो इसको सॉल्व करने के आपके पास दो रास्ते हैं, या तो आप सिंपल सा फॉर्मूला लगा लो, कौन सा, A square minus B square का, या फिर आप इसको इसका स्क्वायर करो फिर इसका भी स्क्वायर करो फिर उधर माइनस प्लस करके आप देखो, ठीक है। तो दो तरीके हैं, तो हम लोग सिंपल वाला लगाते हैं वो फॉर्मूला। फॉर्मूला कौन सा हम लगाएंगे, अरे ये वाला फॉर्मूला आप सभी लोग बचपन से पढ़ते हुए आए हो, A square minus B square क्या होता है जी, A plus B into A minus B होता है, हम सभी जानते हैं। तो देखो समझो ये ए है ये बी है, क्या है, A square minus B square, तो क्या आएगा पहले ए प्लस बी है ना, यानी कि थर्टी फोर प्लस थर्टी आ जाएगा, उसके बाद दूसरे ब्रैकेट में थर्टी फोर माइनस थर्टी आ जाएगा which is equal to Z Y का स्क्वायर, बराबर सही है ना। अब देखो थर्टी फोर प्लस थर्टी कितना मिलेगा हम लोगों को, तो सिक्सटी फोर मिलेगा, और थर्टी फोर माइनस थर्टी करोगे तो कितना आएगा, तो चार आ जाएगा, ठीक है जी। आ जाओ अब देख लेते हैं इधर क्या है।
इधर है जेड वाई का स्क्वायर। अभी देखो ये स्क्वायर मुझे हटाना पड़ेगा। अब अगर ये स्क्वायर हटाना है तो फिर हमें स्क्वायर रूट ले लेंगे, है ना। तो 64 फोर इंटू फोर रूट के अंदर आ जाएगा और ये भी रूट के अंदर आ जाएगा जेड वाई का स्क्वायर। अभी क्या करना होगा, अरे देखो ना अब तो सिंपल है, इससे ये कैंसिल हो गया। और यहाँ पर देखिएगा क्या है 64, तो 64 का स्क्वायर रूट क्या होता है, 8 होता है, यानी कि 64 किसका स्क्वायर है, 8 का है। फिर ये 4 को रूट के बाहर निकालोगे तो 2 हो जाएगा, स्क्वायर रूट ऑफ 4 क्या होता है, 2 होता है, राइट। और यहाँ पर देखो क्या बचा हुआ है, जेड वाई बचा हुआ है। तो देखो एट टू ज़ा क्या होता है बच्चों, 16 होता है, यानी कि जेड वाई हम लोगों को क्या मिल जाएगा बच्चों, तो जेड वाई हमें मिलेगा 16 सेंटीमीटर, समझेगी नहीं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे Z Y which is equal to eight two ज़ा सिक्सटीन, यानी कि ये हमें मिला है 16 सेंटीमीटर, ठीक। ये बात समझ में आई कैसे किया हम लोगों ने, जी हाँ समझ ही गए होंगे। अब देखिएगा यहाँ पर आप लोग को बताती हूँ हमें क्या मिला है स्टूडेंट, हमें ये मिला है जेड वाई मिला है, कितना मिला है तो 16 सेंटीमीटर मिला है। हमें क्या निकालना था, find the length of the chord, यानी कि कोड का लेंथ बताना था। हमें क्या मिला, हमें तो ये जेड वाई मिला है, हमें पूरा एक्स वाई बताना था। क्या बताना था, अरे देखो मैं इधर लिख देती हूँ, एक्स वाई हम लोगों को फाइंड करना था, ठीक। अब ये हम कैसे निकालेंगे, तो इससे निकालेंगे। ये देखो हमने यहाँ पे इक्वेशन नंबर वन में क्या लिखा था, ये लिखा था ना कि ये जो एक्स जेड और जेड वाई है ये क्या होंगे, half of X Y, right, ऐसा ही होगा ना। तो हम लोग ये इक्वेशन नंबर वन में ना जो हमें वैल्यू मिला है जेड वाई का, इसको हम लोग पुट कर देंगे, ठीक है। अच्छा पहले एक बार आप देख लो, लिखा क्या है मैंने, X Z which is equal to Z Y, मतलब ये दोनों आपस में इक्वल होंगे, राइट, यानी कि जेड वाई जितना है उतना ही ये भी होगा, ठीक है। यानी कि अगर ये सिक्सटीन है तो ये भी कितना होगा सिक्सटीन, और पूरा एक्स वाई कितना हो जाएगा तो वो हो जाएगा बत्तीस, क्योंकि सोलह सोलह क्या होता है बत्तीस होता है ना। तो आ जाओ अभी मैं आपको लिखने का तरीका बता देती हूँ, वैसे तो आप सब कुछ समझ ही चुके हैं, बस लिखना कैसे है वो देख लो। ये काफी ऊपर चला गया, रुक जा तो उतना ऊपर कहाँ जा रहा है। देखो यहाँ पे हम लिखते हैं बच्चों फ्रॉम वन, क्या लिखेंगे, जो जेड वाई है ना वो किसके इक्वल है, तो हाफ ऑफ, हाफ ऑफ क्या था, एक्स वाई था, बराबर, एक्स वाई का आधा। तो यहाँ पर देखो हम लोग क्या करेंगे, जेड वाई हमें कितना मिला है सिक्सटीन मिला है, और ये जो टू है, टू को इस साइड बुलाएंगे तो जब इधर आएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा। इधर लिखा मैंने एक्स वाई, ठीक है। अब मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें एक्स वाई मिल जाएगा, बोलो कितना मिलेगा, सिक्सटीन टू सा क्या होता है थर्टी टू, यानी कि थर्टी टू सेंटीमीटर हमें मिल जाएगा एक्स वाई। एक्स वाई मतलब क्या, कोड ऑफ द सर्कल. तो यहाँ पर हम लिख देंगे कि therefore chord of the circle is, chord of the circle is thirty two centimetre. Yes, तो ये है आप लोगों का फाइनल आंसर। देखो हमने कंप्लीट कर लिया क्वेश्चन नंबर थ्री भी। आ जाइए एक बार मैं आपको पूरा एक साथ दिखा देती हूँ। काफ़ी छोटा हो चुका है पर चिंता मत करना, आपको मिल जाएगा। कहाँ पर मिलेगा तो इसका पीडीएफ मिल जाएगा, Telegram चैनल में भी मिलेगा और ऐप में भी मिलेगा, ठीक है। देख लो एक बार, तो यहाँ पर हमने कौन कौन से क्वेश्चन सॉल्व किए? तो क्वेश्चन नंबर वन किया, टू किया और थ्री किया। और हमें इस वीडियो में आज तीन ही क्वेश्चन सॉल्व करने थे। अभी देखो तीन और क्वेश्चंस बचे हुए हैं ये एक्सरसाइज में, क्वेश्चन नंबर फोर, फाइव और सिक्स। तो इन तीनों को हम लोग सॉल्व करेंगे बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो अगला वीडियो आप लोग देख सकते हो प्लेलिस्ट में जा करके, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। इसके अलावा आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं और Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं फॉर रेगुलर अपडेट्स, क्योंकि कुछ भी अपडेट रहता है तो हम लोग Telegram चैनल में इन्फॉर्म कर देते हैं। ओके जी, तो ज्वाइन कर लीजिएगा और मिलेंगे अगले वीडियो में। ध्यान रखिएगा अपना, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बाकी के बचे हुए क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलो बाय एवरीवन।